सावन के पहले सोमवार का अपना एक अलग महत्व है। ताजनगरी में भी भक्त पूरे साल सावन का इंतजार करते हैं। सावन के पहले सोमवार पर पृथ्वीनाथ फाटक स्थित पृथ्वीनाथ मंदिर में हजारों की संख्या में भक्त भगवान शिव का महाभिषेक और पूजा अर्चना करने के लिए शिवालय पहुंचे।
सावन के पहले सोमवार के मौके पर ताजनगरी की चारों दिशाओं में विराजमान भगवान शिव के दर्शन के लिए भक्तों का सैलाब बड़ी संख्या में उमड़ रहा है। ताजनगरी के चारों मंदिरों की अपनी अलग अलग मान्यताएं हैं, लेकिन इन चारों में पृथ्वीनाथ महादेव मंदिर की अपनी अलग मान्यता है। भक्तों का कहना है कि यहाँ जो भी भक्त सच्ची श्रद्धा से आता है, भगवान भोलेनाथ उसकी हर मनोकामना पूरी करते हैं। लेकिन जब बात सावन के पहले सोमवार की हो तो यहाँ पर आए बिना कोई भी भक्त नहीं रह पाता, जिस कारण सावन के पहले सोमवार से लेकर चौथे सोमवार तक यहाँ भक्तों का अपार सैलाब देखने को नजर आया, जिसको लेकर बड़े पैमाने पर मंदिर प्रशासन एवं पुलिस प्रशासन द्वारा हर प्रकार की व्यवस्था की जाती है, जिससे भक्तों को आसानी से अपने भगवान के दर्शन हो सके। बता दें कि आदि अनंत भगवान शिव जो शाश्वत सत्य है, जिन्हें हम नीलकंठ, महाकाल, त्रिकाल, विश्वनाथ और न जाने कितने ही नामों से पहचानते हैं। ताजमहल के लिए प्रसिद्ध इस शहर की चारों दिशाओं में महादेव के प्राचीन मंदिर स्थित है। कहा जाता है कि महादेव ने आगरा को चारों दिशाओं से सुरक्षित किया हुआ है। यहाँ के हर प्राचीन मंदिर की एक अनूठी कहानी है और विशेष मान्यता भी है।
हाँ सर, यहाँ इसके सावन के इसके सोमवार के दर्शन के लिए तो सबको इंतज़ार रहता है। एक साल से इंतज़ार कर रहे हैं। आज व्रत भी है। ये बहुत प्रसिद्ध मंदिर है और ये पृथ्वी से प्रकट हुआ है कह रहे हैं, इसलिए इसका नाम पृथ्वीराज चौहान पृथ्वीराज पड़ा है। और पृथ्वीराज चौहान ने भी इसकी स्थापना करी है। इस चक्कर में हम दर्शन, पहला दर्शन है, पहला कोना है आगरा का और पहला सोमवार है। चार कोने के चार धाम के बराबर यात्रा होती है, इसलिए यात्रा पहली यात्रा करने आए हैं।
सावन के सोमवार हो या महाशिवरात्रि का पावन अवसर, इन प्राचीन शिवालयों पर होने वाली विशेष पूजा अर्चना में हजारों श्रद्धालु भाग लेते हैं। हर शिवालय का इतिहास रोचक है। कहीं दो शिवलिंग आस्था को दृढ़ करते हैं तो कहीं बिल्व के वन के कारण महादेव मंदिर को पूजा जाता है।
मैं ये कहना चाहूँगी, आज जैसे पहला सोमवार है सावन का, तो इसके लिए हम साल भर से इंतज़ार करते हैं और साल भर से इंतज़ार करने के बाद में यहाँ पे देख रहे हैं इतनी भीड़ है। इस मंदिर की बहुत ही मान्यता है। हमारे काफ़ी टाइम से उम्मीद थी इस मंदिर में आने की, लेकिन भगवान की कृपा से आज पूरी हुई है।
और इस मंदिर की बहुत ही मान्यता है और इस मंदिर के लिए आने के लिए हम काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहे थे, तब यहाँ पे आ पाए हैं। तो भगवान, आप सब लोग देख रहे हैं यहाँ कितनी भीड़ है और कितने भक्त की इच्छा पूरी करते हैं भगवान। इसलिए मैं तो यही कहूँगी, जय जय बम बम भोले।
कहा जाता है कि शाहगंज रेलवे फाटक के पास स्थित पृथ्वीनाथ महादेव मंदिर जहां आज है, वहां कभी घना जंगल हुआ करता था। एक बार पृथ्वीराज चौहान इस तरफ से गुजर रहे थे। इसी दौरान उन्होंने यहां पर आराम करने का मन बनाया। पृथ्वीराज चौहान ने अपना घोड़ा बांध दिया, लेकिन कुछ देर बाद वह खुल गया। उन्होंने बहुत बार कोशिश की, लेकिन घोड़ा बांध नहीं पाए। वे परेशान हो गए। वे घोड़े को बांधने के लिए जगह तलाश कर रहे थे। उसी दौरान उन्हें शिवलिंग गड़ा हुआ मिला।
सावन के प्रथम सोमवार भगवान शंकर का है, जिसके लिए जिसका कि सभी भक्तगण बाबा पृथ्वीनाथ महादेव का जलाभिषेक कर, दुग्धाभिषेक कर, गंगा जल से भगवान पृथ्वीनाथ को मना रहे हैं सारे श्रद्धालुगण। और बाकी व्यवस्थाएं सभी सरकारी विभाग की व्यवस्थाएं, नगर निगम की, पुलिस विभाग की व्यवस्थाएं सारी सुंदर रूप से, सुचारू रूप से चल रही हैं। बाकी सारी व्यवस्थाएं सुंदर हैं।
यहाँ पर हम सभी लोगों ने व्यवस्था की है। अपने सभी मंदिर के जितने भी पदाधिकारी और सभी लोग हैं उन सबके जरिए पूरे मंदिर की व्यवस्था देख रहे हैं और साथ ही हमारा पुलिस प्रशासन पूरा साथ दे रहा है। और इससे बड़ी क्या बात हो सकती है। पूरा इस मंदिर में दो द्वार बनाए गए, एक प्रवेश के लिए, एक निकासी के लिए। बल्लियों के द्वारा इसलिए बैरिकेडिंग की गई है जिससे क्या कहते हैं भक्तों को और श्रद्धालुओं को परेशानी ना हो।
पृथ्वीराज चौहान ने शिवलिंग को उखाड़ने की कोशिश की, लेकिन काफी खुदाई के बाद भी उसका और छोर नहीं मिला। इसके बाद उन्होंने पूजा करना शुरू कर दिया। यहाँ पर मंदिर का निर्माण कराया गया। इसके बाद से इस मंदिर की मान्यता बढ़ती चली गई। उन्हीं के नाम पर इस मंदिर का नाम पृथ्वीनाथ महादेव मंदिर पड़ गया। बताया जाता है कि यहाँ जो भी भक्त सच्चे मन से कुछ भी मांगता है तो उसकी हर मुराद पूरी होती है। Sea News के लिए अनिल कुमार सिंह की रिपोर्ट।